So welcome to Rishi Ecommerce, I am Rishi और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि returns को किस तरीके से एनालिसिस कर सकते हैं Flipkart में। सो, Flipkart में returns को लेके बहुत ज़्यादा इश्यूज थे सेलर्स के, सो, उस पर ये डिटेल वीडियो है और जो नया टैब आया है उसके थ्रू मैं इसको बताऊंगा तो थोड़ा आप लोगों के लिए आसान रहेगा। जस्ट आप लिस्टिंग टैब में जाते हैं जब, सो लिस्टिंग टैब में आपने देखा होगा अभी तक क्या हो रहा था, इस टाइप के कुछ यहाँ पर एरर्स आपको रिकमेंडेशंस जिसको हम बोलेंगे वो Flipkart दे रहा था। सो, अभी यहाँ पर एक और टैब Flipkart ने जोड़ा है, that is returns का। तो आप अपने returns अगर यहाँ पर चेक करोगे तो यहाँ पे एक नंबर लिखा हुआ आएगा कि भाई कितने प्रोडक्ट्स आपके ऐसे हैं जिनमें दिक्कत चल रही है और Flipkart रेकमेंड कर रहा है कि इसमें आप क्या करो, चेंजेस करो, राइट। तो इसको आपको इस तरीके से चेक करना है ताकि आपके returns कम रहे और ऑब्वियसली अगर आप एक भी रिटर्न यहाँ से कम कर पाए तो आपका जो सेल का प्रॉफिट है उसको हम बढ़ा सकते हैं। तो जस्ट आप यहाँ पे returns पे क्लिक करते हैं तो ये डैशबोर्ड आपके सामने आ जाता है। अब ये डैशबोर्ड आपके सामने आता है तो ऊपर का जितना भी ये पोर्शन है ये तो सेम रहेगा, बट यहाँ पर कुछ ऑप्शंस यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, चेक साइज चार्ट और चेक मिस शिपमेंट। तो यहाँ पे दो इश्यूज हैं जिनकी वजह से आपके जो returns हैं वो अभी ज्यादा हैं। जैसे ये फैशन कैटेगरी में है तो यहाँ पर साइज का और मिस शिपमेंट ये ज्यादा दिखा रहा है। वहीं आपकी जो कैटेगरी होगी उसके हिसाब से हर कैटेगरी में क्या होता है, returns के रीजन थोड़ा अलग होते हैं मेजोरिटी में। सो, यहाँ पर ये दिखा रहा है। अब आप जिस पे भी क्लिक करोगे, मान के चलिए मैंने चेक साइज चार्ट पे किया तो यहाँ पे ये डिटेल्स आ गई। चेक मिस शिपमेंट में करूंगा तो यहाँ पे ये डिटेल्स आ जाती हैं। इनको हम डाउनलोड भी कर सकते हैं और एक्सेल में चेक कर सकते हैं। तो मैं इसको अभी डाउनलोड पे लगा देता हूँ, तब तक हम यहाँ पे नीचे डिटेल्स चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पे अभी जो मैंने ऑप्शन क्लिक किया है ये किया है चेक साइज चार्ट का। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से प्रोडक्ट ऐसे हैं हमारे जो साइज की वजह से रिटर्न हो रहे हैं, उनमें क्या-क्या दिक्कत चल रही है और किस तरीके से क्या-क्या तरीके हैं जिनसे आप उनको इम्प्रूव कर सकते हो। ऑब्वियसली ऑनलाइन भी कुछ आपको इम्प्रूवमेंट करनी पड़ेगी और ऑफलाइन भी इम्प्रूवमेंट करनी पड़ेगी। दिक्कत क्या है कि सेलर्स को पता ही नहीं होता कि उनको इम्प्रूव कैसे करना है, वो बस बेचने पे बेचने पे ज्यादा बेचने पे फोकस करते रहता है और जो returns कम आ रहे हैं उनको कम करने पे ध्यान नहीं देता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, देखो 10 प्रोडक्ट्स की सेल आप बढ़ा दो वो बड़ी अचीवमेंट नहीं है, बट अगर आप 5% returns कम कर दो वो बहुत बड़ी बात हो जाती है, राइट। सो यहाँ पे रिपोर्ट्स हमारे सामने अभी जनरेट हो गई है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। ये डाउनलोड करके हमने रख लिया है। उसके बाद पहले हम ये देख लेते हैं यहाँ पर और क्या-क्या डेटा हमारे सामने है। तो यहाँ पे आप देखो एक सेंटेंस लिखा हुआ है कि 44% of returns are due to size issue. Size issue की वजह से 44% रिटर्न है। अब इसमें जरूरी नहीं है कि आप इस डेटा पे जाओ, बट इस 44% का आप मतलब समझो। देखो जितने भी आपके टोटल returns आ रहे हैं, कस्टमर returns की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें से 44% जो है वो साइज फिट इशू की वजह से है। अब इसके दो रीजन है, तीन रीजंस हो सकते हैं बेसिकली। पहला कि फैशन प्रोडक्ट है, फुटवेयर है तो ऑब्वियसली साइज फिट इशू तो आता ही आता है, ज्यादातर रिटर्न इसी इशू की वजह से होते हैं। दूसरा, हो सकता है आपके प्रोडक्ट में साइज का कोई दिक्कत हो, उस वजह से रिटर्न आ रहा हो। और तीसरा कि कई बार कस्टमर को कोई रीजन नहीं मिलता रिटर्न करने का, तो वो बोलता है भाई चलो जो सबसे पहले आ रहा है रिटर्न उसी में डाल दो, वही रीजन डाल दो, वही करना ही है हमको, तो रिटर्न पैसे नहीं है लेकिन रिटर्न कर देना है, तो वो साइज फिट इश्यू डाल देता है। तो आपको ये भी समझना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, उसके लिए जेन्युइन कौन सा है इनमें से। अब 44% है तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत तो जेन्युइनली हमें इसे लेना पड़ेगा। प्लस इसके कमेंट्स देख सकते हैं हम कि कमेंट्स में कौन सा ज्यादा मेंशन किया जा रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली कोई ऐसी फेक रिटर्न मारेगा तो उतना लंबा कमेंट नहीं लिखेगा, जस्ट वो बोलता है भाई रिटर्न मारो इसको, तो आप कमेंट पढ़ के उसको इम्प्रूव कर सकते हो, राइट। सो ये 44% ये लिखा हुआ है। इसके बाद एक सेंटेंस लिखा हुआ है यहाँ पे, reduce return with correct size chart. तो भाई पहला इन्होंने जो दिया है यहाँ पे आपको सजेशन की साइज चार्ट अपडेट करो। तो साइज चार्ट अपडेट कोई बहुत एडवांस स्किल नहीं है, आ, ये तो बेसिक है कि अगर आप फैशन प्रोडक्ट आप कोई भी सेल कर रहे हो या आपके एक्सपर्टीज में जो भी प्रोडक्ट आपका है उसमें आपको साइज चार्ट अगर डालना है, अगर डलता है तो डालना पड़ेगा, राइट। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है current size chart may not be correct, right. तो यहाँ पे दो रीजन हो सकते हैं, या तो साइज चार्ट डाला ही नहीं है और या तो जो डाला है वो इनकरेक्ट है। अब साइज चार्ट डालते कैसे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, राइट। तो यहाँ पे जो रिजल्ट दिखा रहा है अभी वो 25 मार्च से 14 अप्रैल, मतलब लास्ट 20 डेज का यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखाएगा। रिपोर्ट हमने डाउनलोड करी ली है, उसको हम अभी रीड करेंगे। अब यहाँ पे डेटा आप वन बाय वन देखोगे तो यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज और ब्रांड वाइज फिल्टर भी लगा पाएंगे अगर आपके ज्यादा प्रोडक्ट्स यहाँ पे शो हो रहे हैं तो। तो अभी यहाँ पे सेलर के कुछ ज्यादा प्रोडक्ट शो नहीं हो रहे हैं। 25 मैं इसको 50 करता हूँ तब भी ये ऑलमोस्ट इतने ही दिखाएंगे, तो मतलब ज्यादा नहीं, 10 से 15, 10 से 12 प्रोडक्ट यहाँ पर सेलर के शो हो रहे हैं। अब देखते हैं सबसे ऊपर टॉप में कौन सा प्रोडक्ट है। जो सबसे टॉप में है वह उसमें सबसे ज्यादा इश्यूज हैं या वो सबसे ज्यादा सेल होता है ऑब्वियसली, क्योंकि जीएमवी लॉस के हिसाब से ही ये डिसेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे लिखा गया है। अब मान के चलिए पहला प्रोडक्ट है, इसका यहाँ पे प्रोडक्ट डिटेल आपकी आ जाएगी, कैटेगरी यहाँ पे आपको आ जाएगी, जीएमवी लॉस यहाँ पे आ जाएगा कि जितना आपका ये प्रोडक्ट का रिटर्न हो रहा है उस वजह से आपका जो प्रोडक्ट का रेवेन्यू में, टोटल रेवेन्यू में कितना लॉस हो रहा है, जीएमवी में लॉस कितना हो रहा है, तो लगभग दो हजार रुपए का यहाँ पे नुकसान हो रहा है। Size return, size issue return सात है आपके इसमें। उसके बाद साइज इश्यू परसेंटेज 46% का है, बेंचमार्क इसमें 7.5% का। तो ये आपके कॉम्पिटिटर से मतलब कॉम्पिटिटर से कंपेयर कर रहे हैं Flipkart वाले। तो बेंचमार्क यहाँ पे 7.5 का है, उसके अगेंस्ट में आपका 46.67% जा रखा है, तो बहुत ज्यादा है। यहाँ पे बेंचमार्क 8.55 का है तो 3077 का है। तो आपकी कैटेगरी में जो भी बेंचमार्क होगा वो यहाँ पे दे रखा होगा। कोशिश करो कि उस बेंचमार्क के आसपास लेके आने की कोशिश कर सकते हैं हम, राइट। ये देखिए आठ परसेंट, सात परसेंट, मतलब नियर अबाउट टेन परसेंट तो आपको इसको रखना पड़ेगा, तो ये बहुत ज्यादा है, तो इसमें ध्यान देने की जरूरत है।
यहाँ पे रिटर्न रीजन भी यहाँ पे मेंशन है, तो जो रिटर्न रीजन का जो स्लैब होता है वो यहाँ पे दे रखा है, एग्जैक्ट जो कमेंट है वो नहीं दे रखा है, कमेंट आपको जो डाउनलोड हमने करी थी शीट उसमें मिलेगा। तो यहाँ पे साइज स्मॉलर की वजह से 40% है और साइज लार्जर की वजह से 6.67% है। तो इसको हम थोड़ा एनालिसिस अपने एंड से एनालाइज कर सकते हैं कि ये प्रोडक्ट है, इसमें जो साइज फिट का इश्यू आ रहा है, अब 40% लोग बोल रहे हैं इसमें कि साइज स्मॉलर है, जो साइज उन्होंने मंगाया था, मान के चलो उन्होंने 6 मंगाया तो उनको 6 फिट नहीं आया, राइट, तो उनको लगा कि नहीं ये छोटा है, राइट, तो उन्होंने बोल दिया कि साइज स्मॉलर है इसका, राइट। और 6.67 जो परसेंट कस्टमर हैं उन्होंने बोला कि इसका साइज थोड़ा बड़ा है, राइट, जो हमने मंगाया था उससे बड़ा है। तो ऑब्वियसली इसको हम थोड़ा इग्नोर कर सकते हैं अभी के लिए, क्योंकि ये 6.67% है। बस इसको हम थोड़ा सीरियसली ले सकते हैं कि 40% जो returns थे साइज फिट के, उसमें से 40% सेलर्स ने, 40% जो बायर्स हैं उन्होंने बोला है, जितने भी returns थे उसमें से बोला है कि 40% की आपका जो साइज है वो जितना हमने मंगाया था उससे छोटा आ रहा है। तो इसका मतलब जो स्टैंडर्ड इंडस्ट्री साइज होता है उससे आपका प्रोडक्ट थोड़ा छोटा है, राइट। तो आपको या तो आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग में देखो कि क्या हो रहा है, क्या डाई उसी टाइप की बन रही है जैसा स्टैंडर्ड इंडस्ट्री साइज होता है इंडस्ट्री का, मतलब अगर जो भी प्रोडक्ट आपका है वो आप स्टैंडर्ड साइज उसका चेक करो, क्योंकि इतने परसेंट से कस्टमर बोल रहे हैं कि आपका साइज जो है वो छोटा रन हो रहा है, राइट। अब आप यहाँ पे साइज चार्ट जो है वो चेक भी कर सकते हो है या नहीं है। तो यहाँ पे मैं साइज चार्ट पे क्लिक करता हूँ तो देखो इसका साइज चार्ट अपडेटेड है, राइट। और बहुत सारे सेलर पूछते भी साइज चार्ट अपडेट कैसे करना है, तो ज्यादा कुछ नहीं, यहाँ पे आप क्लिक करते हो, मान के चलो आपको ये 3 साइज को चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक कर लो, इसको चेंज कर लो, राइट। तो जो जो भी आपको अपडेट करना है या चेंज करना है उस पर आप यहाँ पे टिक कर लो पहले, फिर उसको अपडेट कर लो, उसके बाद यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर लो। तो इस तरीके से आपको साइज चार्ट अपडेट करना होता है। जैसी अब आपको क्या करना है, इस प्रोडक्ट का डिटेल तो हमने यहाँ पे चेक कर लिया, आप चाहे तो इसको पोर्टल पे भी देख सकते हैं कि पोर्टल पे ये कैसा शो हो रहा है। आप यहाँ पे देखोगे, साइज चार्ट पे क्लिक करोगे तो देखो इसका साइज चार्ट अपडेटेड है, बट दिक्कत ये है कि ये सही अपडेटेड है या गलत अपडेटेड है, ये भी देखना जरूरी है, राइट। तो इसको आप अच्छे से अपडेट करना है आपने। अब इसको थोड़ा और डिटेल में अगर हम पढ़े तो यहाँ पे आपको ये वाली शीट ओपन करनी पड़ेगी जो हमने डाउनलोड करी। अब ये सेम प्रोडक्ट यहाँ पर देखिए लिस्टिंग आईडी इसकी है, एसकेयू आईडी है, प्रोडक्ट टाइटल भी यहाँ पर दे रखा है, जीएमवी लॉस वगैरह जो जो भी हमने देखा। अब यहाँ पे रीजन तो हमने देख लिया था जो टॉप रीजन था, बट कस्टमर रिटर्न कमेंट क्या लिखा है कस्टमर ने, नीड स्मॉल साइज, नीड अ लार्ज साइज, मतलब नीड स्मॉल साइज यहाँ पे होगा, राइट। उसके बाद यहाँ पे आ, कुछ प्रोडक्ट्स के जो आ रखे हैं और भी प्रोडक्ट्स के हम देख लेते हैं क्या क्या है। Need large size, need smaller size, very small size, I want to return, I want my refund. यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, the fitting is not good. तो कहीं ना कहीं फिटिंग से रिलेटेड इश्यू है। आ, यहाँ पे देख लेते हैं कमेंट में प्रॉपर क्या, fitting is not good, please big size, I need to size six product. मतलब कस्टमर ने अपने एंड से यहाँ पर लिखा हुआ है। तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि कस्टमर जो प्रोडक्ट मंगा रहा है उससे कहीं ना कहीं हमारा प्रोडक्ट जो है वो मैक्सिमम टाइम छोटा पड़ जा रहा है, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस वजह से जब Flipkart को ऐसा लगा तो Flipkart ने यहाँ पर एक टिप भी डाल रखी है, this product runs a size larger if you usually buy ten buy UK nine for this, right. तो मुझे लगता है ये टिप भी यहाँ पर गलत दे रखी है Flipkart ने। अब ये टिप डालने का कोई भी मतलब ऑप्शन नहीं होता कहीं से भी, Flipkart अपने एंड से डालता है, तो हो सकता है इसकी वजह से भी हो रहा हो, क्योंकि हमारा जो साइज है अगर हम छः भेज रहे हैं तो कस्टमर को लगभग स्टैंडर्ड साइज के हिसाब से पाँच जा रहा है, बट Flipkart यहाँ पे कह रहा है कि आपको अगर दस लगता है तो आप नौ बाई करो। तो मुझे लगता है ये वाली भी गलती है यहाँ पे, तो आप इसके लिए टिकट रेस कर सकते हो। तो इस टाइप से आपको दिक्कत पहचाननी है, राइट। अब आप और क्या कर सकते हैं इसमें वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो आपको साइज चार्ट को अच्छे से अपडेट करना है। तो साइज चार्ट अपडेट करने का जो स्टैंडर्ड प्रोसेस होता है वो क्या होता है, ये देखिए। सबसे पहले आपको एक व्हाइट पेपर रखना है, अपने घर पे ही आप रख सकते हैं, व्हाइट पेपर रखिए। अब मान के चलो यहाँ पे तीन साइज है, तो आप देखो कि आपके घर पे तीन साइज किसको आता है, तीन साइज की सैंडल किसको आती है। उसका पाँव आपने व्हाइट पेपर के ऊपर रखना है और स्केल से नापना है कि उसका पाँव कितना लंबा है, राइट। मान के चलो उसका पाँव है इस तरीके से, उसका पाँव नापना है, यहाँ से टो से लेके लास्ट तक यहाँ पर मार्क करना है। दोनों को मार्क करो आप, आगे से यहाँ पे और पीछे से यहाँ पे, और फिर उसको नापो कितनी लेंथ है। तो मान के चलो यहाँ पे लिखा हुआ है सेलर ने 22.5, तो हो सकता है सेलर ने ऐसे ही लिख लिया हो, बट आज भी बहुत सारे सेलर्स को नहीं आता है कि साइज चार्ट अपडेट कैसे करना होता है। ब्रांड साइज यहाँ पे डाल दिया, यूरो साइज यहाँ पे डाल दिया। एंड मैं बिलीव मी आज भी 90% सेलर सिर्फ इसलिए साइज चार्ट डालते हैं क्योंकि अच्छा लगेगा प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन, बट वो एक्यूरेटली नहीं डालते। और जो चीज जो स्टेप्स मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो स्टेप्स यहाँ पे ऑलरेडी लिखे हुए हैं। तो सेंटीमीटर में आपको डालना है, आपको ब्लैंक पेपर को अपने पाँव को ब्लैंक पेपर के ऊपर रखना है। तीन साइज का, जिसको तीन साइज के चप्पल लगते हैं उसका पाँव आप यहाँ पे लिखिए, जो चार नंबर होता है उसका। तो ये आपको खुद से करना पड़ेगा, राइट। आप अलग अलग लोगों से मिलके अपनी फैमिली में या अदर लोगों से भी मिलके ये कंप्लीट करवा सकते हो। तो एक बार आपने ये साइज यहाँ पे फिल कर लिया, उसके बाद आप सारे प्रोडक्ट उसके अकॉर्डिंग बना सकते हो, राइट।
अब यहाँ पे एक तो पहला तो आपने साइज चार्ट का यहाँ पे इशू सॉल्व किया, दूसरा अगर आपका प्रोडक्ट में कुछ इस टाइप का है, आप देखिए जैसे इसमें ये इस टाइप से छोटा बड़ा करने के लिए इस पे हुक है, तो आप प्रोडक्ट्स के साथ कोई पर्ची डाल सकते हो जिसमें आप फीडबैक भी मांग रहे हो, प्लस आप प्रोडक्ट्स के बारे में भी कुछ लिख रहे हो, राइट। तो ये सब भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में जब प्रोडक्ट का का डिस्क्रिप्शन लिखा जाता है तो उसमें आप उसको डाल सकते हैं। इसका प्रॉपर डिस्क्रिप्शन मुझे दिख नहीं रहा, तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप वो डाल सकते हैं, राइट। इसके अलावा ये तो हो गया आपका साइज फिट इश्यू। अब साइज फिट इश्यू सिर्फ इसलिए नहीं कि आपका प्रोडक्ट जो है वो आप गलत जा रहा है, हो सकता है उसका मिसशिपमेंट जा रहा हो, इस वजह से साइज फिट इश्यू आ रहा हो। तो कई प्रोडक्ट आपके जो मिसशिपमेंट है वो यहाँ पर आ रखे हैं, और मिसशिपमेंट में हमेशा बोलता हूँ हो सकता है कस्टमर को गलत पहुंचा हो, हो सकता है आपके तरफ से ही गलत शिप हुआ हो। तो आप ऑफलाइन भी अपनी इन्वेंट्री को चेक करो कि जो पैकिंग चल रही है, जो शिपमेंट हो रही है आपके एंड से, वो सही हो रही है या नहीं हो रही है। तो यहाँ पे आप देखो ये प्रोडक्ट है, इसका जीएमवी लॉस भी यहाँ पे दे रखा है, मिस शिपमेंट रिटर्न यहाँ पे इतने हैं, बेंचमार्क 2.5 जो होगा, रिसीव डिफरेंट कलर, उसके बाद order black but receive white, उसके बाद different product, different other other design. तो ये सब चीज़ें आपको देखनी है कि ये क्यों हो रहा है, कस्टमर कमेंट कर रहा है और जनरली सेम कमेंट आ रहा है, तो उस पर आपको एक्शन लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस टैब में, इस टैब में रिटर्न पे आना है और जो भी प्रोडक्ट में आपने अपडेट्स कर दिए हैं उसको यहाँ पे मार्क एज डन कर देना है। तो सारे मार्क एज डन आप वन बाय वन इनको चेक करो और मार्क एज डन करो। जैसे जैसे आप मार्क एज डन करोगे Flipkart को लगेगा कि हाँ जो भी हम रिकमेंडेशन दे रहे हैं तो सेलर इस पे वर्क कर रहा है, और सेलर वर्क अगर कर रहा है किसी चीज़ पे तो Flipkart बार बार आपको रिकमेंडेशन देगा और बेहतर रिकमेंडेशंस ला के देगा, और डेफिनेटली उससे आपका returns परसेंटेज कम होगा। And believe me, return percentage जितना कम होगा उतना आपका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी, चाहे फिर ऑर्डर उतने ही है, लेकिन एक परसेंट दो परसेंट भी रिटर्न कम हो पाए तो आप इजीली अपना बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो बढ़ा सकते हो। तो आई होप ये जो टैब है ये टैब आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा और इस तरीके से आप अपने returns को मैनेज भी कर पाओगे, प्लस आप इस तरीके से ट्रैक भी कर पाओगे कि आपका अभी रिसेंटली कौन से प्रोडक्ट में returns ज़्यादा चल रहा है। अब आपकी कैटेगरी में किस वजह से रिटर्न सबसे ज़्यादा होते हैं ये मुझे आप कमेंट में बताना, ताकि मैं उनको ठीक करने के आपको अलग-अलग ट्रिक्स दे पाऊँ। जैसे साइज फिट का जो इशू है उसको कैसे कैसे सॉल्व करना है वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि मैं इसी कैटेगरी को अभी के टाइम पे इसी कैटेगरी को मैं अभी समझा रहा हूँ। बट हो सकता है आपकी कैटेगरी इलेक्ट्रॉनिक्स हो, अब इलेक्ट्रॉनिक्स में साइज फिट इशू तो आएगा नहीं, उसमें कुछ और इशू आ रहा होगा, राइट। आप मोबाइल कवर बेचते हो उसमें अलग इशू आ रहा होगा, आप गार्डनिंग टूल्स बेचते हो उसमें अलग। तो आप मुझे बताना आपकी कैटेगरी में जो है वो मैक्सिमम किस रीजन की वजह से Returns हो रहे हैं, मैं उसका जो है आंसर बताऊंगा आपको, ट्रिक्स बताऊंगा कैसे कैसे उसको सॉल्व किया जाता है। आई होप ये वीडियो यहाँ तक जो है बहुत हेल्पफुल आपको करी होगी। इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में पूछ लेना, सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और अगर Flipkart से रिलेटेड कोई और वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट में बता देना। Till then thank you very much, keep selling on Flipkart.